नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, आज हम बात करने वाले हैं एट्थ lesson के बारे में, जिसका नाम है journey to the end of the earth, पृथ्वी के अंतिम छोर तक की यात्रा। तो आइए शुरू करते हैं। अर्ली दिस ईयर, इस वर्ष प्रारंभ में, आई फाउंड माई सेल्फ, मैंने अपने आप को पाया, अब्रोड सवार, ए रशियन रिसर्च वेसल, एक रूस के अनुसंधान पोत पर, पोत का मतलब जहाज, द अकादमिक शोकाल्स्की, और उस जहाज का नाम था अकादमिक शोकाल्स्की। तो लेखिका आपको बता रही है कि एक वर्ष उनके जीवन में ऐसा था जब वो रूस के बने हुए एक समुद्री जहाज पर सवार होकर अंटार्कटिका की तरफ अनुसंधान के लिए, रिसर्च के लिए क्या हो रही थी, वो जा रही थी। तो वो उस जहाज पर अबोर्ड हो जाती है, सवार हो जाती है। हीडिंग टुवर्ड्स, और हम फिर आगे बढ़ते हैं किसकी तरफ, टुवर्ड्स का तो मतलब तरफ होता है, द कोल्डेस्ट, सबसे ज़्यादा ठंडे, ड्राइएस्ट, शुष्क, एंड विंडेस्ट, और सबसे ज़्यादा हवाओं से परिपूर्ण, आंधियों से परिपूर्ण कंटिनेंट, उस महाद्वीप की तरफ, इन द वर्ल्ड, जो इस संसार का है, अंटार्कटिका, जिसका क्या नाम है, अंटार्कटिका। तो लेखिका ने अंटार्कटिका की कुछ विशेषताएं बताई हैं कि जो अंटार्कटिका महाद्वीप है वो अपने आप में सबसे ज़्यादा, दुनिया में सबसे ज़्यादा ठंडा है और सबसे ज़्यादा शुष्क वहाँ पर हवाएं क्या होती हैं, चलती हैं। तो लेखिका उस जहाज़ या फिर पोत में बैठकर क्या होती है, उस अंटार्कटिका की तरफ रवाना हो जाती है। माई जर्नी, मेरी यात्रा, बिगान शुरू हुई थी फ्रॉम 1309 डिग्रीज, 13.09 डिग्री नॉर्थ, उत्तर दिशा से, ऑफ द इक्वेटर, जो कि किसकी थी, भूमध्य रेखा की, इन मद्रास, जो कहाँ से गुजरती है, मद्रास में से। तो लेखिका कहती है कि मेरी जो यात्रा थी वो भूमध्य रेखा के 13.09 डिग्री उत्तर से क्या होती है, शुरू। तो वो वहाँ से स्टार्ट करती है मद्रास से। एंड इन्वॉल्विंग, और उसमें शामिल थी क्रॉसिंग 9 टाइम जोन्स की मैंने 9 समय क्षेत्रों को क्या किया, वहाँ पार किया है। इसके अलावा 6 चेक पॉइंट्स से 6 जांच चौकियों को उन्होंने पार किया, 3 बॉडीज़ ऑफ वाटर, और साथ में 3 जलपिंडों को भी उन्होंने क्या किया है, पार किया है। एंड और एटलीस्ट कम से कम एज मैनी इकोस्फीयर्स, उतने ही ज़्यादा क्या जैवमंडल। तो लेखिका कहती है कि जब वो अंटार्कटिका की तरफ अपने क्षेत्र से रवाना होती है तो उन्हें क्या-क्या चीज़ें पार करनी पड़ती है, किन-किन चीज़ों का सामना करना पड़ता है। तो 9 तो टाइम जोन्स उनको पार करने पड़े, 6 चेक पॉइंट्स उनको पार करने पड़े and 3 bodies of water क्या करने पड़े उनको पार। यहाँ पे 3 बॉडीज़ ऑफ वाटर, यहाँ पे महासागरों के बारे में बात हो रही है, और उतने ही इकोस्फीयर्स जैवमंडल भी उन्होंने क्या किए, पार किए। बाय द टाइम, उस समय, आई एक्चुअली सेट फुट, जब मैंने वास्तव में कदम रखा ऑन द अंटार्कटिक कंटिनेंट, उस अंटार्कटिका महाद्वीप पर। आई हैड बीन ट्रेवलिंग, मैं यात्रा कर रही थी ओवर 100 आवर्स, पिछले 100 घंटे से भी ज़्यादा समय से, इन कॉम्बिनेशन जिसमें शामिल था, क्या क्या शामिल था, ऑफ ए कार की उन्होंने यात्रा की एक कार की, एन एरोप्लेन, एक एरोप्लेन हवाई जहाज में भी उन्होंने यात्रा की, एंड ए शिप, और साथ में एक पानी के जहाज में भी उसने उन्होंने क्या की है, यात्रा की है। तो जब लेखिका उस अंटार्कटिका महाद्वीप पर पहुंचती है तो उनकी यात्रा लगभग 100 घंटे की हो जाती है, जो यात्रा उन्होंने कार, एरोप्लेन और शिप के द्वारा क्या की है, की है। सो, इसलिए माय फर्स्ट इमोशन, मेरा पहला भाव, ऑन फेसिंग, जब मैंने सामना किया अंटार्कटिकाज एक्सपेंसिव, उस अंटार्कटिका के विस्तृत वाइट लैंडस्केप, उस विशाल सफ़ेद भूदृश्य का, एंड अनइंटरप्टेड, और उस अविरल निरंतर चलने वाले ब्लू हॉरिजन, उस नीले से क्षितिज का, वाज ए रिलीफ, वो अपने आप में बहुत ही आरामदायक और तसल्ली देने वाला था। तो लेखिका कहती है कि जब वो वहाँ पर पहुंची तो उन्होंने सबसे पहले क्या किया, अंटार्कटिका में जब कदम रखा तो उनका पहला भाव कैसा था कि उन्होंने देखा कि वहाँ का जो क्षेत्र है वो बिल्कुल क्या है, वाइट लैंडस्केप है, एक सफ़ेद भू आकार है, क्योंकि वहाँ पे बर्फ़ ही बर्फ़ जमी हुई है। और ब्लू होरिजन उन्हें क्या होता है वहाँ पे नज़र आता है, वो ब्लू होरिजन, वो नीला क्षितिज जो अनंत रूप से क्या था, फैला हुआ था। तो जब उन्होंने वहाँ इस दृश्य को देखा तो उन्हें क्या महसूस हुआ, थोड़ा रिलीफ महसूस हुआ। लेकिन इसके बाद में फॉलोड अप, और उसके तुरंत बाद विद एन इमीडिएट, एक तुरंत होने वाले, तत्काल होने वाले, एंड प्रोफाउंड, और बहुत ही गहरे वंडर, आश्चर्य से भी वो क्या हो जाती है, प्रभावित हो जाती है। तो एक आराम का भाव तो वहाँ जाकर उन्हें महसूस हुआ ही, लेकिन उस दृश्य को देखकर उन्हें बहुत अथाह क्या होता है, वंडर भी होता है, आश्चर्य भी होता है। अब वो आश्चर्य किस रूप में होता है, किस लिए होता है, देखते हैं। वंडर में आश्चर्यचकित थी एट इट्स इमेंसिटी, इसकी विशालता को देखकर। तो जो लेखिका थी वो उसकी विशालता और निरंतरता को देखकर बहुत आश्चर्यचकित थी। इट्स आइसोलेशन, इसकी अलगाव को देखकर वो आश्चर्यचकित थी।
बट लेकिन मैनली, लेकिन विशेष रूप से एट हाउ मैं इस बात से भी आश्चर्यचकित थी कि किस प्रकार से देयर कुड ईवर हैव, कि किस प्रकार से रहा होगा, बीन ए टाइम एक ऐसा समय भी, व्हेन इंडिया एंड अंटार्कटिका, जब भारत और अंटार्कटिका वर पार्ट्स हिस्सा थे ऑफ द सेम लैंडमार्क लैंडमास, एक ही भूपिंड का। तो लेखिका कहती है कि मुझे ये सारी चीज़ें देखकर तो आश्चर्य आश्चर्य हुआ ही, लेकिन साथ ही मुझे आश्चर्य इस बात का होता है कि जो अंटार्कटिका है वो अपने आप में बहुत ही विशाल है। इससे आश्चर्य होता है और साथ में ये भी होता है कि ये दुनिया से बिल्कुल आइसोलेट है, बिल्कुल अलग है। और साथ में इस बात से भी आश्चर्य होता है कि कहीं ना कहीं एक समय कभी ऐसा भी था जब अंटार्कटिका महाद्वीप जो दक्षिण में है वो भारत से क्या था, जुड़ा हुआ था। भारत जो कि एशिया में क्या है, दक्षिण दिशा में क्या होता है, स्थित है। तो वो कहती है कि एक समय ऐसा था जब अंटार्कटिका और जो इंडिया था वो एक ही क्या थे, भूभाग के हिस्से थे। ये बात सोचकर जो लेखिका है वो आश्चर्य प्रकट करती है। 650 मिलियन ईयर्स एगो, लगभग पैंसठ करोड़ साल पहले। एक मिलियन में 10 लाख होता है, तो जब आप पैंसठ को 10 लाख से गुणा करेंगे तो आपको पैंसठ करोड़ साल क्या हो जाएंगे, प्राप्त हो जाएंगे। तो पैंसठ करोड़ साल पहले ए जाइंट अमेलगमेटेड, एक बहुत ही विशाल एकीकृत जुड़ा हुआ साउदर्न सुपरकॉन्टिनेंट, एक दक्षिणी क्या था, एक विशाल महाद्वीप था जिसका नाम था गोंडवाना। आपने निश्चित रूप से सोशल साइंस में, सामाजिक में गोंडवाना का नाम सुना होगा। तो पैंसठ करोड़ साल पहले स्थिति ऐसी थी कि एक बहुत विशाल महाद्वीप था जिसका नाम था गोंडवाना। डिड इंडीड एग्जिस्ट, उसका वास्तव में इस संसार में क्या था, अस्तित्व था। एग्जिस्ट का मतलब होता है अस्तित्व होना। अब वो गोंडवाना था क्षेत्र तो कहाँ था, सेंटर्ड रफली, जिसे आप कह सकते हैं कि वो स्थित था around the present day Antarctica, वर्तमान समय के उस क्षेत्र में जहां पर अभी आज क्या है, अंटार्कटिका है। तो लेखिका कहती है कि प्राचीन समय में पैंसठ करोड़ साल पहले जब गोंडवाना क्षेत्र में गोंडवाना लैंड था तो वो ओरिजिनली कहाँ था, अंटार्कटिका क्षेत्र में। लेखिका क्या होती है आपको बताती है कि जहाँ अंटार्कटिका है वही पैंसठ करोड़ साल पहले वास्तव में क्या था, गोंडवाना लैंड था। थिंग्स, परिस्थितियाँ वर क्वाइट डिफरेंट, बिल्कुल अलग थी देन तब, और उस समय की जो परिस्थितियाँ हैं वो बिल्कुल अलग थी पैंसठ करोड़ साल पहले। ह्यूमंस, क्योंकि जो मानव प्रजाति है, हैडंट अराइव्ड, वो नहीं पहुंची थी ऑन ग्लोबल सीन, आपके वैश्विक परिदृश्य पर। कहने का तात्पर्य है कि पैंसठ करोड़ साल पहले मानव का क्या नहीं हुआ था, विकास उत्पत्ति नहीं हुई थी।
एंड द क्लाइमेट, और उस समय की जो जलवायु थी, वाज मच वार्मर, वो कुछ ज़्यादा ही गर्म थी। हॉस्टिंग, और उसने आश्रय दे रखा था, ए ह्यूज वैरायटी, एक बहुत बड़ी किस्म को, ऑफ फ्लोरा एंड फ्योना, आपके इस वनस्पति और जीव जंतुओं के। तो पैंसठ करोड़ साल पहले जबकि मानव का अस्तित्व पूर्ण रूप से नहीं बन पाया था, उस समय भी जानवर वगैरह तो थे, वनस्पति तो निश्चित रूप से थी। तो फ्लोरा का तात्पर्य क्या होता है? वनस्पति, और फ्योना का मतलब होता है जीव जंतु। तो पैंसठ करोड़ साल पहले भी क्या था? जीव जंतु और वनस्पति थी। फॉर 500 मिलियन ईयर्स, लगभग 50 करोड़ साल तक गोंडवाना थ्राइव्ड, जो गोंडवाना लैंड है वो फलता फूलता रहा। बट लेकिन अराउंड द टाइम्स, लेकिन उस समय व्हेन द डायनासोर्स, जब डायनासोर जो प्राणी जिसके बारे में जाना जाता है, कहा जाता है, वर वाइप्ड आउट, जब उनका समूल विनाश हो गया, तो 50 करोड़ साल के समय के आसपास जब डायनासोर क्या हो गए, इस पृथ्वी से वाइप्ड आउट हो गए, गायब हो गए या नष्ट हो गए। And the age of mammals, और स्तनधारियों का जो युग है, गोट अंडरवे, जब आगे बढ़ा, तो डायनासोर तो खत्म हो गए और स्तनधारी जो प्राणी हैं उनका जीवन क्या होने लगा, विकसित होने लगा। तो जब स्तनधारी पृथ्वी पर आए, उनका विकास हुआ, तो फिर क्या हुआ, द लैंड मासेस, ये जो भूमि के पिंड हैं, वाज फोर्स्ड, उस पर ये दबाव डाला गया, टू सेपरेट, कि उसे अलग-अलग कर दिया गया, इनटू कंट्रीज, किसमें, देशों में। तो जब मानव का विकास हुआ तो उसने वो पृथ्वी जो पहले एक ही हिस्सा थी उसे अलग-अलग देशों में क्या कर दिया, बांट दिया। सैपिंग, और लोगों ने ऐसी आकृति दे दी द ग्लोब, इस पृथ्वी को, मच ज़्यादातर, एज वी नो, जिसे हम जानते हैं, टुडे, आज। और मानव ने इस पृथ्वी को वैसा आकार दे दिया जैसा हम आज पृथ्वी को अलग-अलग देशों में बटा हुआ क्या करते हैं, देखते हैं। अब लेखिका आप, आपको ये बता रही है कि जब आप अंटार्कटिका पर जाते हैं तो आपको कैसा महसूस होता है। टू विजिट अंटार्कटिका, अंटार्कटिका को देखना, वहाँ का भ्रमण करना, नाउ आज, is to be a part, यह ऐसा है जैसे आप हिस्सा बनने जा रहे हैं, ऑफ द हिस्ट्री, उस प्राचीन इतिहास का। जब आप आज अंटार्कटिका में जाते हैं तो आपको लगता है कि आप उस प्राचीन इतिहास का हिस्सा बनने जा रहे हैं, उसे जानने वाले हैं। टू गेट, क्योंकि आप वहाँ जा रहे हैं ये प्राप्त करने के लिए, ए गैप्स, एक ऐसी समझ, ऑफ वेहर, कि कहाँ से वी हैव कम फ्रॉम, हम आए हैं, एंड और वेहर, और कहाँ, वी कुड पॉसिबली, हम संभवतः बी हेडिंग क्या हो रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। तो यदि अंटार्कटिका का हम भ्रमण करते हैं, वहाँ जाते हैं, वहाँ तो हम ये समझ विकसित करते हैं कि वास्तव में मानव आया कहाँ से है, और साथ में ये भी कि हम एक्चुअली कौन से भविष्य की तरफ क्या हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं। हेड का तात्पर्य होता है अग्रसर होना। इट्स It's to understand, और वहाँ जाकर आप ये समझेंगे द सिग्निफिकेंस, उस महत्व को भी, ऑफ कॉर्डिलेरन फॉल्ट्स, कि जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं उनके जो मोड़ हैं उनके बारे में आप समझेंगे, जानेंगे। और साथ में the pre Cambrian granite shields, वहाँ आप देखेंगे कि पूर्व भौमिक जो ग्रेनाइट है उनके कवच वहाँ आपको मिलेंगे। ओजोन के बारे में आप जानेंगे एंड कार्बन और कार्बन के बारे में जानेंगे। एवोल्यूशन आप ये भी जानेंगे कि कार्बन और ओजोन का उद्भव कैसे हुआ एंड एक्सटिंक्शन और इन दोनों का किस प्रकार से विनाश भी होता है। तो लेखिका कहती है कि जब आप वहाँ जाते हैं तो आपको ये चीज़ें जानने को मिलती है। क्या जानने को मिलती है? एक तो मिलता है आपको इस महत्व के बारे में जानने की कि द कॉर्डिलेरन फॉल्ट्स की वहाँ की जो समानांतर पर्वत श्रृंखला, पर्वत श्रृंखलाएं हैं उनके जो मोड़ हैं उनको आप समझ पाते हैं। And pre Cambrian granite shields, वहाँ जाएंगे तो आप पूर्व भौमिक अति प्राचीन समय के जो ग्रेनाइट के जो कवच हैं उनको आप देखेंगे, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। ओजोन एंड कार्बन, आप जानेंगे ओजोन क्या है और कार्बन क्या होती है, और साथ में आप यह भी जानेंगे कि कार्बन और ओजोन का एवोल्यूशन कैसे होता है, उसका विकास कैसे हुआ एंड एक्सटिंक्शन और उसका वहाँ पर विनाश किस प्रकार से हुआ है। ये सारी चीज़ें आप तब जान पाएंगे जब आप अंटार्कटिका पर क्या करेंगे, जाएंगे। तो लेखिका आपको प्रेरित करती है कि आपको प्राकृतिक जो स्थल हैं उनका भ्रमण करना चाहिए। When you think, जब आप सोचते हैं अबाउट ऑल, इन सभी चीज़ों के बारे में, दैट कैन हैपन, जो घटित हो सकती है इन ए मिलियन ईयर्स, लगभग 10 लाख सालों में। जब आप कभी-कभी सोचते हैं कि ऐसा 10 लाख सालों में घटित हुआ होगा, it can be pretty mind boggling, ये अपने आप में ऐसा है जैसे कि सर को, सिर को क्या कर दे, चकरा दे। तो जब आप 10 लाख सालों के बारे में सोचते हैं तो ऐसा लगता है कि हमारा जो सिर है वही क्या करने लग गया है, चकराने लग गया है, क्योंकि हम एक दिन में देखते हैं कितना कुछ घटित हो जाता है, तो 10 लाख सालों में तो क्या-क्या घटित हुआ होगा। इंडिया पुशिंग नॉर्थवर्ड्स, जो भारत है वो उत्तरी दिशा में दबाव लगा रहा है, जैमिंग अगेंस्ट एशिया, और वो एशिया को दबा रहा है, टू बकल इट्स क्रस्ट, कि वो अपने भूपटल को झुकाए, एंड फॉर्म द हिमालयाज, और इस प्रकार से अनंत समय से ही, अनंत समय में हिमालय का निर्माण हुआ। साउथ अमेरिका जो है ड्रिफ्टिंग ऑफ, वो भी बहता हुआ जा रहा था, टू ज्वाइन नॉर्थ अमेरिका, किससे मिलने के लिए, नॉर्थ अमेरिका से।
Opening up the Drake passage, इस प्रकार से जो ड्रैक गलियारा है वो खुलता है और जब ड्रैक गलियारा बनता है तो उससे क्या होता है, to create a circumpolar current. इससे अंतर्ध्रुवीय जो ध्रुवीय व्यवस्था है, ध्रुवीय चक्रीय जो व्यवस्था है, वहाँ की जो ऋतु है उसका निर्माण होता है। और उस निर्माण से क्या हुआ, उस निर्माण से ये होता है कि कीपिंग अंटार्कटिका फ्रीज्ड, उस ध्रुवीय ठंडे मौसम के कारण, उन धाराओं के कारण जो अंटार्कटिका है वो क्या हो जाता है, फ्रीज हो जाता है, जम जाता है। डेसोलेट, बिल्कुल उजाड़ या फिर बंजर बन जाता है। And at the bottom of the world, और अभी आज स्थित वो कहाँ है, इस पृथ्वी के दक्षिणी छोर पर। तो लेखिका ने ये प्राचीन समय की बातें आपको बताई है कि प्राचीन समय में किस प्रकार से हिमालय का निर्माण हुआ है, किस प्रकार से भारत एशिया के दक्षिण में पहुंचा है और किस प्रकार से अंटार्कटिका क्या हो गया है, दक्षिणतम बिंदु में क्या हो गया है, पहुंच गया है। फॉर के लिए a sun worshipping South Indian, एक सूर्य की पूजा करने वाले दक्षिण भारतीय, लाइक माई सेल्फ, जैसी कि मैं खुद हूँ। तो लेखिका दक्षिण भारत की रहने वाली हैं और वो सूर्य की पूजा करती हैं। टू वीक्स, दो समय, दो सप्ताह का समय इन ए प्लेस, एक ऐसे स्थान पर बिताना, वेहर 90% लगभग 90% of earth's total ice volume, जहां पर पृथ्वी की पूरी बर्फ का 90% जो हिस्सा है, आर स्टोर्ड, इकट्ठा है, in is a chilling prospect, ये अपने आप में कपकपा देने वाला भाव है। नॉट जस्ट फॉर सर्कुलेटरी, ना केवल रक्त संचार के लिए, बट मेटाबॉलिक फंक्शंस, साथ में उपापचयीय क्रियाओं के लिए भी। लेखिका कह रही है कि यदि आप ऐसा सोचें, कभी विचार करें कि इस पृथ्वी में, इस पृथ्वी के ऊपर कितनी बर्फ़ है, और फिर आप ये विचार करें कि उस सारी बर्फ़ का 90% हिस्सा कहाँ एकत्रित है, अंटार्कटिका पर। तो ये जो भाव है ये अपने आप में कैसा है, चिलिंग प्रोस्पेक्ट है, एक ऐसी संभावना है जो आपको आपके अंदर कपकपी पैदा कर दे। और कपकपी भी किसमें, आपका सर्कुलेटर जो आपका रक्त परिसंचरण तंत्र है वो तो कपकपा जाएगा ही, मेटाबॉलिक फंक्शंस, इससे आपके पाचन जो क्रियाएं हैं वो भी क्या हो जाएंगी, प्रभावित हो जाएंगी। बट आल्सो फॉर इमेजिनेशन, ये तो शारीरिक क्रियाएं हैं, इनमें तो बदलाव होगा ही, इसके साथ साथ आपकी जो इमेजिनेशन है, आपका जो मानसिकता है, आपका जो विचार क्षमता है, चिंतन क्षमता है, वो भी क्या हो जाएगी, निश्चित रूप से बदल जाएगी और वो भी निश्चित रूप से प्रभावित हो जाएगी।
इट्स लाइक वॉकिंग, और जब आप अंटार्कटिका, अंटार्कटिका पर जाते हैं तो ऐसा लगता है कि आप चल रहे हैं। इनटू ए जाइंट, एक बहुत ही अति विशाल ping pong ball. Ping pong ball में पिंग पोंग बॉल होती है टेनिस, टेबल टेनिस खेलने, खेलने वाली क्या बॉल। तो टेबल टेनिस खेलते हुए आपने देखा होगा एक छोटी सी बॉल होती है वाइट कलर की। तो जो अंटार्कटिका है उसको एक बॉल का रूप दे दिया है लेखिका ने, और वो ऐसा कह रही है कि ये जो बॉल है अंटार्कटिका वो बिल्कुल कैसी है, सफ़ेद है, और ऐसा लगता है कि जैसे आप किसी बॉल के अंदर क्या हो रहे हैं, घूम रहे हैं। Devoid of any human markers, और उस अंटार्कटिका पर क्या है, डेवॉइड बिल्कुल रहित है, ऑफ एनी ह्यूमन मार्कर्स, मानव के कोई चिन्ह है। लेखक का तात्पर्य यह है कि लेखिका का कि उस अंटार्कटिका पर बिल्कुल भी नहीं है, क्या नहीं है, ह्यूमन मार्कर्स नहीं है, मानव का कोई अस्तित्व या उसके कोई चिन्ह नहीं है। नो ट्रीज, क्योंकि अंटार्कटिका पर ना ही तो कोई पेड़ है, बिलबोर्ड्स और ना ही किसी प्रकार का विज्ञापन पट लगा हुआ है, बिल्डिंग्स और ना ही किसी प्रकार की कोई इमारतें हैं। तो मानव अक्सर क्या करते हैं, पेड़ पौधे तो प्रकृति लगाती है, लेकिन मानव लोग क्या करते हैं, बिलबोर्ड्स लगा देते हैं और साथ में बिल्डिंग्स बना देते हैं जो वहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। इसका तात्पर्य यह है कि अंटार्कटिका पर किसी प्रकार का कोई जीवन नहीं है। और जब आप वहाँ जाते हैं तो फिर आपके ऊपर क्या प्रतिक्रियाएं होती हैं, यू लॉस के आप खो देते हैं, ऑल अर्थली सेंस, पूरा पृथ्वी का भाव या फिर विचार, ऑफ पर्सपेक्टिव एंड टाइम, पृथ्वी के संदर्भ से संबंधित और समय से संबंधित। पृथ्वी पर क्या-क्या था, कैसा था, और साथ में पृथ्वी का समय किस प्रकार से चल रहा है, वहाँ पे क्या कितना समय हो रहा है, ये सारा जो विचार है आप खो देते हैं कहाँ पहुँचने पर, अंटार्कटिका पर। द विजुअल स्केल, और वहाँ का जो दृश्य पैमाना है, रेंजेस, वो क्या होता है, बढ़ता है। फ्रॉम द माइक्रोस्कोपिक, अति सूक्ष्म चीज़ों से लेकर टू द माइटी, अति विशाल चीज़ों तक। वहाँ पे आपको अति सूक्ष्म चीज़ें भी देखे, दिखेंगी जो आप माइक्रोस्कोप सूक्ष्मदर्शी से देखेंगे, और साथ में अति विशाल चीज़ें भी आप क्या कर पाएंगे, वहाँ पर देख पाएंगे। अब सूक्ष्म कैसी हैं और विशाल कैसी है, आइए देखते हैं। मिजेस एंड माइट्स, क्योंकि आपको नजर आएंगे वहाँ पे मिजेस क्या नजर आएंगे, मच्छर, एंड माइट्स, और नजर आएंगे साथ में सूक्ष्म जीवाणु। ये तो अति सूक्ष्म चीज़ें हैं। इसके अलावा टू ब्लू वेल, आपको बड़ी चीज़ों में क्या नज़र आएंगी, ब्लू वेल जो मछलियाँ होती हैं वो नज़र आएंगी, एंड आइसबर्ग्स, और साथ में आपको नज़र आएंगे बर्फ़ से बने हुए पहाड़, एज बिग इतने बड़े एज कंट्रीज जितने देश होते हैं। तो देशों के जितने बड़े-बड़े पहाड़ भी आपको अंटार्कटिका पर क्या होंगे, नजर आएंगे, बर्फ़ से बने हुए। द लार्जेस्ट रिकॉर्डेड, और सबसे बड़ा बर्फ़ से बना हुआ पहाड़ जिसे इंगित किया गया है, देखा गया है, नापा गया है, was the size of Belgium. वो कौन से देश जितना बड़ा है, बेल्जियम जितना। और इसके साथ साथ days go on and on and on, जो दिन है वो चलता रहता है, चलता ही रहता है।
In surreal 24 hour austral summer light, असंगत दृश्य के साथ, श्यूरियल का मतलब असंगत दृश्य के साथ, 24 24 घंटे ऑस्ट्रल समर लाइट, जिस प्रकार से दक्षिण दिशा में हमेशा गर्मी की ऋतु में क्या होता है, प्रकाश बना रहता है, उसी प्रकार से उस अंटार्कटिका क्षेत्र में भी हर समय सूर्य की रोशनी बनी रहती है। वहाँ पे ऐसा लगता है जैसे सूर्य कभी अस्त ही नहीं होता। एंड ए यूबिक्विटस साइलेंस, और एक सर्वव्यापी वहाँ पे शांति आपको क्या होती है, देखने को मिलती है। तो वहाँ का जो समय है वो ऐसा है जैसे हर समय ही वहाँ दिन रहता है, रात कभी नहीं होती है, और साथ में सर्वव्यापी वहाँ क्या है, शांति छाई हुई है। इंटरप्टेड, लेकिन वो जो शांति है वो कभी कभार बाधित हो जाती है। किससे? ओनली बाय ओकेजनल एवेलांस, कभी कभी उन हिम स्खलनों के द्वारा। हिम स्खलन का तात्पर्य कभी कभी जो बर्फ़ है वो अपने स्थान छोड़कर खिसक जाती है, उससे जो आवाज़ होती है उससे वहाँ की शांति कभी कभार क्या हो जाती है, बाधित हो जाती है। और कैल्विंग आइस सीट्स, और कभी कभार जो हिमनद होते हैं उनके जो खंड हैं वो भी टूट जाते हैं, जो भी कि वो भी बर्फ़ के बने हुए हैं, इससे वहाँ की शांति थोड़ी बहुत क्या हो जाती है, बाधित हो जाती है। लेकिन शांति बाधित होने के साथ साथ कॉन्स्क्रेट्स द प्लेस, उस स्थान की पवित्रता को क्या करते हैं, ये बनाए रखते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो हिमनदों का टूटना है और हिमस्खलन है वो प्राकृतिक घटनाएँ हैं, किसी मानव के द्वारा की हुई नहीं है। इस प्रकार से वो जो क्षेत्र है वो अपने आप में कॉन्स्क्रेट रहता है, बिल्कुल क्या रहता है, पवित्र बना रहता है। इट्स एन इमर्जन, ये एक ऐसी वहाँ पर तल्लीनता रहती है दैट विल फोर्स यू, जो आपको प्रभावित बनाएगी, टू प्लेस योर सेल्फ, कि आप अपने आप को रखें इन द कॉन्टेक्स्ट, उस संदर्भ में, किस संदर्भ में, of the earth geological history, कि आप जाने माने पहचाने कि हमारी पृथ्वी के भूगर्भिक इतिहास का क्या महत्व है और वो किस प्रकार से बना है। तो लेखिका आपसे कहती है कि जब आप वहाँ पर जाते हैं तो आप तल्लीन हो जाते हैं, आप समझ पाते हैं कि आपको इस पृथ्वी के जियोलॉजिकल हिस्ट्री के बारे में क्या करना चाहिए, जानना चाहिए। लेकिन लेखिका एक बात और कह रही है, एंड फॉर ह्यूमंस, लेकिन मानव प्राणियों के लिए द प्रोग्नोसिस इजंट गुड, मानव के लिए पूर्वानुमान कभी भी अच्छा नहीं है। अब हम बात करने वाले हैं ह्यूमन इम्पैक्ट की। ह्यूमन इम्पैक्ट की इस अंटार्कटिका और साथ में विश्व पर मानव का क्या प्रभाव पड़ा है, तो आइए देखते हैं।
ह्यूमन सिविलाइजेशंस, मानव की सभ्यताएं, हैव बीन, वो अस्तित्व में आई है, फॉर पैल्ट्री 12,000 ईयर्स, नगण्य रूप से 12,000 वर्षों में। बेयरली ए फ्यू सेकेंड्स, ये कुछ सेकंड के बराबर है, ऑन द जियोलॉजिकल क्लॉक, उस भूगर्भिक घड़ी के सामने। तो लेखिका कह रही है कि अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि सपोज करो ये घड़ी है, इसमें 65 करोड़ सालों की हमने क्या की है, बात की है। इस घड़ी के 65 करोड़ सालों में से जो 12,000 जो वर्ष हैं, कितने हज़ार, 12,000 जो वर्ष हैं वो क्या हैं, इस 65 करोड़ साल के तुलना में क्या है, एक सेकंड भी नहीं है। क्या नहीं है, एक सेकंड भी नहीं है। तो लेखिका यही कहना चाह रही है कि मानव का अस्तित्व केवल 12,000 सालों का है, जबकि ये पृथ्वी अति क्या है, प्राचीन है। तो ये 12,000 साल इस विश्व के जियोलॉजिकल क्लॉक के सामने क्या है, कुछ सेकंड के बराबर है। इन दैट शॉर्ट टाइम, इस थोड़े से समय में, we have manage to create, हमने ऐसे निर्माण करने की व्यवस्था कर ली है, क्वाइट ए रेकस, कि अपने आप में इतनी बड़ी उथल पुथल हमने क्या कर दी है, इस संसार में बना दी है। एचिंग, और साथ में हमने निर्धारण भी कर दिया है, एंड डोमिनेंस, और हमने प्रबलता, दबाव भी स्थापित कर लिया है ओवर नेचर, इस पृथ्वी के ऊपर, विद आवर विलेजेस, क्योंकि हमने गांव बना दिए, टाउन्स कस्बे बना दिए, सिटीज शहर बना दिए, नगर जिन्हें आप कहेंगे, एंड मेगा सिटीज और महानगर हमने क्या कर दिए हैं, बना दिए हैं। 65 करोड़ सालों में कुछ ज़्यादा नहीं हुआ था, लेकिन इन 12,000 वर्षों में मानव ने क्या कर दिया, इतनी उथल पुथल कर दी है, रकस है ना, एचिंग इतना निर्धारण कर दिया है और साथ में डोमिनेंस दिखा दी, अपनी प्रबलता दिखा दी है। किसके ऊपर, पृथ्वी के ऊपर। क्या बनाकर, गांव बना दिए, विलेजेस, टाउन कस्बे बना दिए, सिटीज नगर बना दिए, और मेगा सिटीज और महानगर या महाशहर क्या कर दिए उन्होंने, बना दिए हैं। तो पृथ्वी का अपने आप में एक स्वरूप ही उस मानव ने क्या कर दिया है, बदल दिया है। द रैपिड इंक्रीज, और निरंतर तीव्र गति से जो हो रही है, क्या बढ़ रही है, इंक्रीज का मतलब बढ़ना, ऑफ ह्यूमन पॉपुलेशंस, मानव की जनसंख्या, हैज़ लेफ्ट अस, इससे हम रह गए हैं बैटलिंग, लड़ते हुए, विद अदर स्पीसीज, दूसरी प्रजातियों से, फॉर लिमिटेड रिसोर्सेज, किन के लिए, कुछ सीमित संसाधनों के लिए। अब पृथ्वी में, पृथ्वी पर महादेशों में, महाद्वीपों में, देशों में निरंतर रूप से ह्यूमन पॉपुलेशन तो बढ़ती जा रही है, जबकि जो रिसोर्सेज है, जो संसाधन है, वो कैसे हैं, लिमिटेड हैं। तो उन संसाधनों को प्राप्त करने के लिए लोग क्या कर रहे हैं, बैटल कर रहे हैं, लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं एक दूसरे से, एक दूसरे प्रजाति से। और इससे क्या हुआ है, एंड द अनमिटिगेटेड बर्निंग, और एक निरंतर रूप से चलने वाली, कभी कम नहीं होने वाली जो बर्निंग है जो जलना है किसका, ऑफ फॉसिल फ्यूल्स, किसका, उस जीवाश्म ईंधन का। और जो जीवाश्म ईंधन है उन्हें भी हम निरंतर रूप से क्या कर रहे हैं, उनका भी दोहन किए जा रहे हैं। हैज नाउ क्रिएटेड, और इस दोहन ने कर दिया है, बना दिया है ब्लैंकेट, ये क्या बना दी है, कंबल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, किसकी, कार्बन डाइऑक्साइड की, अराउंड द वर्ल्ड, किसके, चारों ओर संसार के। और इस प्रकार से जो फॉसिल फ्यूल है, जीवाश्म ईंधन है, उसके दोहन से पृथ्वी के चारों ओर और कार्बन डाइऑक्साइड की क्या हो गई है, परत बन गई है। और उस परत के कारण क्या हो रहा है, विच इज स्लोली, जो धीरे धीरे, बट श्योरली, लेकिन निश्चित रूप से इंक्रीजिंग, बढ़ा रही है द एवरेज ग्लोबल टेम्परेचर, इस पृथ्वी के एक जो औसत तापमान है उसे क्या कर रही है, निरंतर रूप से बढ़ा रही है। तो लेखिका कह रही है कि जिस प्रकार से जनसंख्या बढ़ रही है, उस जनसंख्या ने संसाधनों का इतना दोहन किया है, कार्बन इतना बढ़ा है कि कार्बन डाइऑक्साइड की पृथ्वी के ऊपर एक परत बन गई है, और जिससे क्या हो रहा है, हमारा एवरेज ग्लोबल जो टेम्परेचर है, विश्व का औसत जो तापमान है वो क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। क्लाइमेट चेंज, जो जलवायु में जो परिवर्तन है, is one of the most, वो सबसे ज़्यादा हॉस्टली सॉरी हॉटली, बहुत ही गर्मजोशी के साथ कॉन्टेस्टेड, वाद विवाद किया जाने वाला एनवायरमेंटल डिबेट्स, वाद विवादों का क्या हो गया है, पर्यावरणीय वाद विवादों का हिस्सा या फिर मुख्य बिंदु बन गया है ऑफ आवर टाइम, हमारे समय में। तो लेखिका कह रही है कि वर्तमान समय जो हमारा है उसमें जो क्लाइमेट चेंज है, जलवायु में जो परिवर्तन है, वो डिबेट, जो वाद विवाद, जो प्रतियोगिताएं होती हैं, जो किससे संबंधित है, एनवायरनमेंट से, उसका एक बहुत ही प्रमुख विषय क्या हो गया है, बन गया है। विल, क्या, the west Antarctic sheet ice sheet, पश्चिमी अंटार्कटिका की जो बर्फ की जो परत है, मेल्ट, क्या वो पिघल जाएगी एंटायरली, पूर्ण रूप से। लेखिका आपसे पूछती है कि क्या पश्चिमी अंटार्कटिका की जो बर्फ की जो परत है क्या वो पूर्ण रूप से पिघल जाएगी। विल, क्या, the Gulf Stream ocean current, क्या खाड़ी की जो लहरों की जो व्यवस्था है बी डिस्टर्ब्ड, क्या उसमें परिवर्तन आएगा, क्या जो धाराएं खाड़ी की हैं क्या उनमें परिवर्तन आ जाएगा। Will it be the end, और क्या अंत हो जाएगा ऑफ द वर्ल्ड, इस संसार का, एज वी नो इट, जैसा कि हम जानते हैं। तो जब क्लाइमेट में चेंज आएगा तो लेखिका कह रही है कि क्या इस प्रकार से जो अंटार्कटिका की जो बर्फ़ है वो पिघल जाएगी, और खाड़ी देशों की जो करंट है, जो करंट का तात्पर्य यहाँ पे धाराओं के जो प्रवाह है, क्या उसमें परिवर्तन आएगा, क्या हमारा जो विश्व है क्या वो ख़त्म हो जाएगा। मे बी हो सकता है वो ख़त्म हो जाए, मे बी नॉट, और ऐसा भी हो सकता है कि उसका खात्मा न हो, हमारा संसार बना रहे।
ईदर वे, चाहे आप किसी भी प्रकार से सोचें कि संसार बना रहे चाहे नहीं बना रहे, अंटार्कटिका is a crucial element, जो अंटार्कटिका है वो निर्णायक तत्व है इन दिस डिबेट, इस प्रश्न के लिए कि पृथ्वी का अस्तित्व बना रहेगा, मानव का अस्तित्व बना रहेगा या नहीं। इसका जवाब हमें किसके ऊपर निर्भर रहना है, इसके जवाब के लिए अंटार्कटिका पर, क्योंकि अंटार्कटिका ही ऐसा तत्व है जो हमें ये सिद्ध कर पाएगा कि विश्व में मानव का अस्तित्व बना रहेगा या नहीं। नॉट जस्ट बिकॉज, इसका कारण केवल यह नहीं है, इट्स ओनली प्लेस कि ये केवल एक ऐसा स्थान है इन द वर्ल्ड, इस संसार में, विच हैज़ नेवर सस्टेंड, जिसने अभी तक नहीं अपनाया है ए ह्यूमन पॉपुलेशन, मानव की जनसंख्या को, क्योंकि आज तक अंटार्कटिका पर मानव का अस्तित्व नहीं रहा है, वहाँ पे ऐसी परिस्थितियाँ नहीं है कि मानव वहाँ पर जीवित रह सके। एंड देयरफॉर रिमेंस, और जब मानव वहाँ पर नहीं है इसी वजह से तो वो है क्या है, रिलेटिवली प्रेस्टाइन, अत्यधिक स्वच्छ, इन दिस रेस्पेक्ट, इस संदर्भ में, क्योंकि मानव जहाँ जाता है वहाँ पे अस्वच्छता और गंदगी फैलाता है, वहाँ पर आज तक मानव का अस्तित्व नहीं है, इसी वजह से वो स्थान रिलेटिवली प्रेस्टाइन है, संसार के दूसरे क्षेत्रों से क्या है, अधिक साफ सुथरा है, स्वच्छ है। बट मोर इम्पोर्टेंटली, लेकिन इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण बिंदु यह है, बिकॉज क्योंकि it holds in its ice cores, क्योंकि यह जो अंटार्कटिका है वो अपने उन बर्फ़ की परतों में रखे हुए हैं, संजोए हुए हैं। किसको संजोए हुए हैं? हाफ मिलियन ईयर ओल्ड, लगभग पाँच लाख वर्ष पुराने कार्बन रिकॉर्ड्स, कार्बन के लेखे जोखों को, trapped in its layers of ice, जो कि उसकी बर्फ़ की किन में है, परतों में स्थित है। तो लेखिका कह रही है अंटार्कटिका क्यों महत्वपूर्ण है? इसलिए महत्वपूर्ण नहीं है कि वहाँ पर कोई लोग नहीं रहते, महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि अंटार्कटिका का जो क्षेत्र है वहाँ की जो आइस की जो लेयर्स है उन लेयर्स में हाफ मिलियन ईयर ओल्ड क्या है, कार्बन के रिकॉर्ड, लगभग पाँच लाख पुराने कार्बन के कार्बन के क्या है, अस्तित्व हैं, और उनका लेखा जोखा है जो हमारी संस्कृति और सभ्यता को जानने के लिए, मानव की उत्पत्ति को जानने के लिए क्या है, महत्वपूर्ण है। If we want to study, यदि हम अध्ययन करना चाहते हैं, एंड एग्जामाइन और निरीक्षण करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, द अर्थ्स पास्ट, हमारी पृथ्वी के भूतकाल को, प्रेजेंट वर्तमान को, एंड फ्यूचर और भविष्य को। यदि पृथ्वी के भूतकाल, वर्तमान और भविष्य को यदि आप जानना चाहते हैं, यदि आप चाहते हैं कि आप उसके बारे में जानें, Antarctica is the place to go. इस संसार में केवल अंटार्कटिका ही ऐसा क्षेत्र है जहाँ पे आपको जाना चाहिए, क्योंकि अंटार्कटिका ही वह स्थान है जो आपको पृथ्वी के भूतकाल के और भविष्य के बारे में, वर्तमान के बारे में क्या कर सकता है, जानकारी दे सकता है।
क्योंकि अंटार्कटिका एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर लगभग पाँच लाख वर्ष पुराने कार्बन के क्या है रिकॉर्ड हैं, जो आपको पृथ्वी के भूतकाल के बारे में स्पष्ट और निर्णायक क्या कर सकते हैं, जानकारी प्रदान कर सकते हैं। Journey to the end of the earth, पृथ्वी की छोर तक की यात्रा, अंटार्कटिका की यात्रा, फर्स्ट पार्ट है, इसमें आज हमने ये जानी है बातें। नेक्स्ट वीडियो में हम सेकंड पार्ट के बारे में जानेंगे, आगे लेखिका आपसे क्या कहती है, और हर शब्दों को एक एक करके बोला गया है मीनिंग्स समझाने के लिए, तो आप मीनिंग्स भी याद करें। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर और कमेंट ज़रूर करें, और फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, नेक्स्ट पार्ट के साथ। जब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।